फाइनली दोस्तों स्वागत करता हूँ हमारे चैनल रभी चौधरी तेरी मेरी बाते और आप देख रहें तेरी मेरी बाते दोस्तों वीडियो के अंतर बने रहिए करूँ आ बड़ी खुला से गदर 2 को लेकर बहुत बड़ी अनाउस्मेंट आईए दोस्तों गदर 2 का टीज भी पॉस्पोर्ण कर दी है कि गदर 2 के लहर दोस्तों सुलामी की तरह आ रही है और आगी की तरह फैल रही है इस फिल्म को डैरेट किया है अंगली सर्मा ने जी स्टूडियो के बैनर तले फिल्म बन रही है लगबक सौ करूर का एक हुज बजट है दोस्तों आपको बता बुकिंग कैसी रिकॉर्ड बनाती है इसके एडवांस बुकिंग अच्छी होती है या फिर स्पोर्ट बुकिंग दोस्तों जादा होगी यह देखना बहुत दिल्चस्प होगा साथी साथ दोस्तों फैन्स लोग काफी ज्यादा एकसाइटीड है मुझसे पूछ भी रहते ह कवाएगा गदर टू के बारे में अपडेट क्यों नहीं देते टेलर कव तक आएगा तो दोस्तों इंतिजार की घड़िया होगा यह खत्मे क्योंकि गदर टू का टीजर दोस्तों इसी महीने जी हाँ अपरेल के मिड मन्त में आ रहा है यह बहुत बड़ी खुश खबरी है दोस्तों और यह टीजर आ रहा है आफिशल टीजर आ रहा है आपको बता दो दोस्तों कि टीजर लगभग एक मिनट बीस से टीस सेकेंड का होगा और इस महीने में दोस्तों आपको बता दो कि और भी फिल्म जैसे की भाई जान कभी ट्रेलर आ सकता है जो 21 अपरेल को एद काले दिन आ रही है जून में भी बड़ी फिल्म आ रही है आदी पुरूशे जवान इन सब के भी टीजर और फर्स्ट लुक आ सकते हैं तो अपरेल का जो महीना है दोस्तों कहीं न कहीं बहुत धमागा देने वाला है साथी साथ दोस्तों अपरेल में जब टीजर आ जागा इसका टीजर के बाद ही पता चले जागा दोस्तों गदर टू का क्या अंजाम होने वाला है टीजर के बाद फिल्म मेकर जो है कहीं न कहीं इस स्ट्रेड़जी पे काम कर रहे हैं कि एक बाद टीजर की सफलता दीख जाए कि टीजर में उन्होंने कैसा इंपुट डाला और अगर स्टोरी हमें पता है तो उसमें क्या ट्विस्ट हो सकते हैं अगर गदर 2 की स्टोरी मांगे चलो ये एक बात बेटागी कहानी दिखा दी तो दोस्तों इस सिंपल स्टोरी चित जाएगी जो कि मुझा रखता कि स्टोरी की मामले में कहीं न कोई है कि एक पॉइंट हो होना चाहिए तो दोस्तों गदर 2 में वो प्लोट क्या होगा क्योंकि आपको मैंने बताए भी था पिछली वीडियो में कि जब अनिर शर्माजी संदी देवलपाजी के घर गये और उन्हें लगबग हजार स्क्रिप्ट नरेशन किया हजार स्क्रिप्ट को नरेट किया संद का अनिर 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 शर्माजी से बैदर कोई नहीं जा सकता है क्योंकि दोस्तों 06 आप को पता है यह फिल्म छो κάν ने दे रखे हैं जिन्हों पहले गदर पार्ट में दिया था अब तो दोस्तों मिथून का composition है मिथून का composition आपको पता यह दोस्तों क्या कमाल कर रहता है जो भी नौटियाल मिथून और उधित नरानजी का एक background music कमाल का बनेगा क्या music बनेगा दोस्तों नय वर्जल में गदर टू का एक के remix आएगा दोस्तों मजा आजएगा सुनके तो दोस्तों गदर टू का teaser का हम सब को wait है और आशा करते हैं कि teaser जो है कमाल का हो और ऐसा आग लगा दे कि सन्नी दिवल की एक फुकार से ही पाकिस्तान के अंदर धू आउट जाए जी हाँ दोस्तों पाजी बोलेंगे हिंदुस्तान जिंदाबाद और दोस्तों वाकिए में वह सुनने के लिए हम सब पागल है उसके बाद मई में दोस्तों मई जून जुलाई अगस्त के लिए 11 में रिलीज हो दि फिल्म है तो हमारे पास तीन महीन आए मई जुन जुलाई और इस तीन महीने के अंदर दोस्तों ऐसा कहा जा रहा है कि मई में सौंग आने सुरू जाए मैं मैं अट इस दो सौंग रिलीज होंगे और ट्रेलर दोस्तों ठोड़ा लेट आएगा क्योंकि मुझे लगता है कि अगर 11 अगस्त को फिल्म आ रही है तो ट्रेलर के लिए है बनाएंगे यह ट्रेलर से पहले सौंग आएगा जितने जड़ा आ सकते हैं तो ट्रेलर को आने में फ्ला लेट होगा लेकिन टीजर एक टीजर आयगा उसके पार एक टीजर और आने की उम्मीद है जो कि मई में आएगा दोस्तों सौंग के साथ है तो देख रहा दिल्चस होगा दोस्तों हाँ एक और गुड नूज ये भी आई है कि 11 अगस्त को गदर 2 के सामने अगनी होत्री की ये जिरो ने कश्मीर फाइल्स को बैलेट किया था जिसने वर्लड वाड लगबख 280 करोड का कारूबार किया था दोस्तों और ये आठ करोड की फिल्म ने इतना बड़ा काम कर दिया था और कुछ लोग चेह था कि प्रोपेगेंडा फला रहे हैं दोस्तों आ आडिकल में ये मैंशन किया है कि मैंने इस यो तक कर दे रही है गदर टू को लेगिन ऐसा कहा जा रहा है कि अगर 11 अग Kings माहले देशभक्ती का चारई वाइलेंस फिल्म होने वाली है फिल्म है बाप बेटे की का रहा है वो भी दिल के साथ अनिल कपूर भी है रश्मी का मंदाना है रडवील कपूर है लेकिन दोस्तों एक तरफ संदीपाजी ब्रांड नेम गदर टू गदर और एक तरफ एनिमल तो दोस्तों जायर सी बात है कि बंदा गदर को पहले देखेगा और एनिमल को बाद में कहीं न कहीं यह कंपटीशन रहेगा और दोस्तु कंपटीशन रहना भी चाहिए क्यूकि 2001 में कंपटीशन था लगान के साथ है तो लगान और मधिव क्या बिचार लेकरिए mobile अपडेट का झारी धो फच्यों ब्हुतक्याई दो बोचे जेंगे वारत